जय मसीह की आप सबका स्वागत है और आज के सेशन में हम उदारता के बारे में बात करेंगे। छोटी सी दुआ करते हैं उसके पहले। परमेश्वर, मैं प्रार्थना करता हूँ कि हर भेदभाव टूट जाए यीशु मसीह के नाम और लहू से। जो भी तनाव है, जो भी टेंशन है, वो प्रभुता ना कर पाए। परमेश्वर, जितने जन आज हम यहाँ मौजूद हैं, सुन रहे हैं, यीशु मसीह के नाम और लहू से उनके परिवार को आशीष दीजिए, उनके घर को आशीष दीजिए। धन्यवाद पिता, यीशु के नाम से मांगते हैं, सुनिए, ग्रहण कीजिए, आमीन। उदारता के बारे में हम बात करते हैं। भजन संहिता 19, साम 19 का एक और दो, वन और टू में हम जब देखते हैं
आकाश ईश्वर की महिमा वर्णन कर रहा है और आकाशमंडल उसकी हस्तकला को प्रकट कर रहा है। दिन से दिन बातें करता है और रात को रात ज्ञान सिखाती है।
कि यहाँ हम चार विषयों के बारे में हम देखते हैं कि स्वर्ग और पृथ्वी समस्त परमेश्वर की सृष्टि है। सबसे पहला चीज कि, कि सब स्वर्ग और स्वर्ग और पृथ्वी जो है परमेश्वर की परमेश्वर की महिमा को पुकारती है, परमेश्वर की महिमा का वर्णन करती है। फिर उसके बाद स्वर्ग और पृथ्वी परमेश्वर के हाथों के कार्यों के बारे में वर्णन करता है। उसके बाद परमेश्वर का जो वचन है से हमें ये पता चलता है कि परमेश्वर का जो कृपा और अनुग्रह पूरी पृथ्वी और स्वर्ग पर भरा हुआ है। और चौथा चीज जब हम देखते हैं वो ये है कि परमेश्वर उनका जो आ, ज्ञान है वो ज्ञान प्रकट होता है। परमेश्वर के सृष्टि से हम बहुत कुछ ध्यान से बहुत कुछ सीख सकते हैं। परमेश्वर के सृष्टि में हम देखते हैं कि कई सारे नियम और निबंध उनके द्वारा परमेश्वर ने इसको बनाया है और ये नियम और ये निबंध एक कानूनी उदारता लेकर आता है, एक ऑर्डर लेकर आता है। परमेश्वर ने जिस रीति से कानूनी उदारता को लेकर आया, उसी तरह नियम और कानून परमेश्वर आत्मिक स्तर में भी बनाया है। और वो एक आत्मिक जो परमेश्वर ने नियम बनाया है और वो है उदारता का नियम, the law of generosity.
जब हम दूसरा कुरिन्थियों नौ का छह में पढ़ते हैं,
परंतु बात तो ये है कि जो थोड़ा बोता है वह थोड़ा काटेगा भी, और जो बहुत बोता है वह बहुत काटेगा।
वचन कहता है कि जो कोई भी उदारता से बोएगा वह उदारता से काटेगा। मतलब आप पूरे मन से अगर बोओगे तो आप पूरे मन से काटोगे। यहाँ हम और एक चीज देखते हैं, सबसे जरूरी चीज है, परमेश्वर उदारता से बोने के लिए क्यों कह रहा है? क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि हम उनके सहभागी बन सके, पार्टनर्स, हम उनके पार्टनर बन सके। यहाँ अगर हम परमेश्वर के सहभागी या पार्टनर बनना चाहते हैं तो हमें कुछ जिम्मेदारियों को, रिस्पॉन्सिबिलिटीज को जानना बहुत जरूरी है। और सबसे दो बड़े रिस्पॉन्सिबिलिटीज को समझना बहुत जरूरी है, जिम्मेदारियों को। जब हम भजन संहिता साम 24:1, भजन संहिता 24:1 पढ़ते हैं,
पृथ्वी और जो कुछ उसमें है यहोवा ही का है, जगत और उसमें निवास करने वाले भी।
इस वचन से हमें एकदम स्पष्ट हो जाता है, क्लैरिटी मिल जाता है कि पृथ्वी जो है उस परमेश्वर का है। पृथ्वी में जो कुछ भी है समस्त परमेश्वर का है। मतलब परमेश्वर जो है वो मालिक है, समझ रहे? सब चीज परमेश्वर का है, जो दिखता है जो नहीं दिखता है वो सब परमेश्वर का है। हर चीज जो मटेरियलिस्टिक है, इमटेरियलिस्टिक है, मतलब हर चीज जो वास्तविक है जो वास्तविक नहीं है, हर, हर चीज जो सामानिक है जो सामानिक नहीं है, वो सब परमेश्वर का है। यहां तक कि हमारा जीवन, आपका लाइफ, हमारा पोजेशंस, हम जो कुछ भी हमारे जीवन में हम पाए हैं वो सब, हमारा कैरियर्स मतलब हमारा नौकरी, हमारे, हमारा परिवार, आवर फैमिलीज, और हमारे सपने, आवर ड्रीम्स, हमारा गोल्स, हमारा, हमारे उद्देश्य, हमारे लक्ष्य, सब कुछ परमेश्वर का है। कोई भी चीज हमारा नहीं है, ये जीवन भी हमारा नहीं है। हम एक यात्री है, we are, we are a pilgrim. उन्होंने हमें सब कुछ दिया है। He has given us all things. समझ रहे क्यों दिया है? आनंद करने के लिए, एंजॉय करने के लिए। जब हम पहला तिमोथी छह का सत्रह पढ़ते हैं, वन तिमोथी सिक्स सेवनटीन जब हम पढ़ते हैं,
इस संसार के धनवानों को आज्ञा दे कि वे अभिमानी न हों और चंचल धन पर आशा न रखें, परंतु परमेश्वर पर जो हमारे सुख के लिए सब कुछ बहुतायत से देता है।
ये सब चीज परमेश्वर का है। ये है पहला चीज। और दूसरा चीज, तो हमारा जिम्मेदारी क्या है? हम जिम्मेदार हैं, वे हम स्टीवर्ड्स हैं। स्टीवर्ड का मतलब होता है जिम्मेदार। परमेश्वर का सब कुछ है, लेकिन परमेश्वर ने हमें इन सारे चीज का देखभाल करने का जिम्मेदारी परमेश्वर ने हमें सौंपा है। एक जिम्मेदार, एक स्टीवर्ड वो होता है जो सारे चीजों को संभालता है, देखभाल करता है, सारे चीजों को सही रखता है। ये उसका काम है। तो हमारे जो सपने हैं, सब कुछ परमेश्वर का है, लेकिन हम उसको पूरा करने का जिम्मेदारी परमेश्वर ने हमें दिया है और इसका परमेश्वर हिसाब रखते हैं। इसके बारे में हम पढ़ेंगे मत्ती का 25:14 से लेकर 30, मैथ्यू 25:14 टू 30।
क्योंकि यह उस मनुष्य की सी दशा है जिसने परदेश को जाते समय अपने दासों को बुलाकर अपनी संपत्ति उनको सौंप दी। उसने एक को पांच तोड़, दूसरे को दो और तीसरे को एक, अर्थात हर एक को उसकी सामर्थ्य के अनुसार दिया, और तब परदेश चला गया। तब जिसको पांच तोड़े मिले थे, उसने तुरंत जाकर उनसे लेन देन किया और पांच तोड़े और कमाए। इसी रीति से जिसको दो मिले थे, उसने भी दो और कमाए। परंतु जिसको एक मिला था, उसने जाकर मिट्टी खोदी और अपने स्वामी के रुपये छिपा दिए। बहुत दिनों के बाद उन दासों का स्वामी आकर उनसे लेखा लेने लगा। जिसको पांच तोड़े मिले थे, उसने पांच तोड़े और लाकर कहा, हे स्वामी, तूने मुझे पांच तोड़े सौंपे थे, देख मैंने पांच तोड़े और कमाए हैं। उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य हे अच्छे और विश्वासयोग्य दास, तू थोड़े में विश्वासयोग्य रहा। मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा, अपने स्वामी के आनंद में संभागी हो। और जिसको दो तोड़े मिले थे, उसने भी आकर कहा, हे स्वामी, तूने मुझे दो तोड़े सौंपे थे, देख मैंने दो तोड़े और कमाए। उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य हे अच्छे और विश्वासयोग्य दास, तू थोड़े में विश्वासयोग्य रहा। मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा, अपने स्वामी के आनंद में संभागी हो। तब जिसको एक तोड़ा मिला था, उसने आकर कहा, हे स्वामी, मैं तुझे जानता था कि तू कठोर मनुष्य है और जहां नहीं छींटता वहां से बटोरता है। सो मैं डर गया और जाकर तेरा तोड़ा मिट्टी में छिपा दिया। देख, जो तेरा है वह ये है, उसके स्वामी ने उसे उत्तर दिया कि हे दुष्ट और आलसी दास, जब ये तू जानता था कि जहाँ मैंने नहीं बोया वहाँ से काटता हूँ और जहाँ मैंने नहीं छींटा वहाँ से बटोरता हूँ, तो तुझे चाहिए था कि मेरा रुपया सर्राफों को दे देता, तब मैं आकर अपना धन ब्याज समेत ले लेता। इसलिए वह तोड़ा उससे ले लो, और जिसके पास दस तोड़े हैं उसको दे दो, क्योंकि जिस किसी के पास है उसे और दिया जाएगा, और उसके पास बहुत हो जाएगा, परंतु जिसके पास नहीं है उससे वह भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा। और इस निकम्मे दास को बाहर के अंधेरे में डाल दो, जहां रोना और दांत पीसना होगा।
परमेश्वर मालिक है, ओनर है परमेश्वर, और हम स्टीवर्ड है, हम जिम्मेदारी हैं, हम जिम्मेदार मतलब जिम्मेदार रखने वाले हैं, हमें जिम्मेदारी सौंपा गया। क्या क्या चीजों का जिम्मेदारी सौंपा गया? हमारे जीवन का। हमारे जीवन को व्यर्थ नहीं बिताना है, हमारे जीवन को एक उद्देश्य में लेकर आना है, क्योंकि ये जीवन जीने का जिम्मेदारी परमेश्वर ने हमें दिया है। हमारा समय, हमारा जो समय है वो परमेश्वर का है, परमेश्वर ने हमें दिया है समय। हम इतने साल जी पाएंगे, ये समय परमेश्वर ने निर्धारित किया है, और हम कैसे जिएंगे ये बहुत जरूरी है। हम किसके लिए जिएंगे ये बहुत जरूरी है। हमारे समय को व्यर्थ नहीं बिताना है। हमारे समय को हमें परमेश्वर परमे, हमारे समय को हमें परमेश्वर के लिए इस्तेमाल करना है, प्रयोजन के लिए इस्तेमाल करना है। हमारे समय को एक, हमारे टाइम को यूटिलाइज करना आना चाहिए। हमारे, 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 हमारे टाइम को अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना आना चाहिए। हमारा टैलेंट्स एंड एबिलिटीज, हमारे गुण, हमारे काबिलियत, टैलेंट यानी गुण, एबिलिटीज यानी काबिलियत। परमेश्वर ने हमें गुण और काबिलियत दिया है ताकि हम उसका उपयोग कर सके सही तरीके से, ना कि गलत तरीके से। आवर पोजीशंस, परमेश्वर ने हमें जो कुछ भी दिया है हमारे जीवन में, जो कुछ भी हमारा है, जैसा घर हो, ये सब परमेश्वर ने इसलिए दिया है ताकि इस, ये हमारा नहीं है, हम इसकी देखभाल करने वाले हैं। परमेश्वर ने इसे हमें इसलिए दिया है तो हम इसके द्वारा दूसरा का सेवा कर सके। कभी आपने सोचा आपके पास दो चीजें पड़ी हुई हैं, एक चीज आप बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, लेकिन कोई उस चीज के लिए दुआ कर रहा है, प्रार्थना कर रहा है। कभी आपने पूछा परमेश्वर से, परमेश्वर एक चीज तो ऐसा पड़ा हुआ है खुदा, कौन इसको, इसको जरूरत है मुझे दिखाओ। परमेश्वर जरूर दिखाएंगे, और आप जब वो चीज उसको देंगे तो वो आशीष पाएगा, आप आशीष पाएंगे और परमेश्वर का राज आगे बढ़ेगा।
हमारे पैसे, हमारा फाइनेंसेस। हमारा फाइनेंसेस कईयों को आशीष दे सकता है। फाइनेंशियल ब्लेसिंग सबको चाहिए, फाइनेंशियल नीड सबको है, आर्थिक जरूरत, फाइनेंसेस का मतलब। और सबसे एक जरूरी चीज है जिसको हम लोग हमेशा नजरअंदाज करते हैं, वो है हमारा गॉस्पेल, मतलब सुसमाचार। देखो, अगर हम सुसमाचार नहीं मिला होता तो आप कहाँ होते? लेकिन आपको सुसमाचार दिया। पौलुस कहता है कि मैं, मैं उधारी रखा हूं, उधारी हूं मैं अन्य लोगों का। किस बात का उधारी? पैसे का नहीं, सुसमाचार का। मुझे सुसमाचार परमेश्वर देकर मुझे उधारी बनाया है ताकि मैं दूसरों को सुसमाचार दे सकूं। हर मसीह में रहने वाले लोग परमेश्वर को देना आना चाहिए, दस मास विशेषता। परमेश्वर के आशीष में, कंप्लीट ब्लेसिंग में, मतलब पूर्ण आशीष में हम तब जाएँगे जब हम एक कंप्लीट सरेंडर करेंगे अपने आप को, हमारे स्टीवर्डशिप को, मतलब हम पूरी तरीके से अपने आप को समर्पित करेंगे, हमारी सारी चीजों को समर्पित करेंगे। पिछले बार कब आपने अपने सारा चीज परमेश्वर को समर्पित किया और कहा कि ये सब चीज का मालिक आप हैं, मैं तो सिर्फ रखवाला हूं, देखभाल करने वाला। रखवाले का कोई अधिकार नहीं होता उस सामान पर, उस वस्तु पर, मालिक है उसी का अधिकार होता है। तो अगर वो कुछ माँगता है तो हमें दे देना है। वो सरेंडर हमारे जीवन में होना बहुत जरूरी है, वो समर्पण हमारे जीवन में होना बहुत जरूरी है। अगर कुछ वो बोलेगा करने तो वो कर देना है हमें। नए नियम के कलीसिया से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। नए नियम का कलीसिया देने में बहुत माहिर था, उदारता में बहुत माहिर था। जब हम प्रेरितों का कार्य का दो का 44 और 45, एक्ट्स टू फोर्टी फोर और 45 पढ़ते हैं,
और वे सब विश्वास करने वाले इकट्ठे रहते थे और उनकी सब वस्तुएँ साझे की थीं, और वे अपनी अपनी संपत्ति और सामान बेच बेच कर जैसी जिसकी आवश्यकता होती थी बांट दिया करते थे।
सारे विश्वासियों का एक ही एटीट्यूड था, वो एक थे। उनके पास अगर ज्यादा था तो दूसरों को बांट देते थे, और सबके पास सब कुछ था क्योंकि सबके पास समान से था, किसी के पास ज्यादा किसी के पास कम नहीं था। ये बहुत बड़ा स्टीवर्डशिप का एक बहुत बड़ा जरूरी चीज होता है। कलीसिया जो है, कलीसिया जो है वो दूसरे को सपोर्ट करता था, जो गरीब था उसको सपोर्ट करता था नया नियम का कलीसिया, उसको द, उसको ज-, कोई भी जरूरत हो उस जरूरत को पूरा करता था। विशेष तरीके से एक, एक कुछ लोगों को नियुक्त किया गया और उनको डीकन्स कहा गया। ये डीकन्स का काम था कि इनका काम था कि आने वाले जो भी ऑफरिंग्स आता है, जो भी दान आता है, जो भी गिफ्ट्स आता है, सही सलामत उन लोगों तक पहुँचा सके जो जरूरतमंद हो। इसका एक कमेटी था डीकन्स का। दूसरा, कलीसिया जो था अपने औकात के बाहर दिया करता था, नया नियम का कलीसिया। एक बार एक बहुत बड़ा सूखा पड़ गया और खाना नहीं था। यहूदी क्रिश्चियंस जितने भी थे यरूशलेम में, वो सारे लोग फंस गए थे क्योंकि सूखे के वजह से। तब पता है क्या हुआ? जो अन्य जाति कलीसियाएँ थे, वो अन्य जाति कलीसियाओं के लोगों ने अपने औकात से बढ़कर, अपने सहनशीलता से बढ़कर, अपने एबिलिटी से बढ़कर उन्होंने एक सैक्रिफिशियल, यानी उन्होंने एक बलियार्पण दान दिया। जब हम दूसरा कोरिन्थियन आठ का दो से तीन पढ़ते हैं, second Corinthians eight two and three.
कि क्लेश की बड़ी परीक्षा में उनके बड़े आनंद और भारी कंगालपन के बढ़ जाने से उनकी उदारता बहुत बढ़ गई। और उनके विषय में मेरी यह गवाही है कि उन्होंने अपनी सामर्थ भर वरन सामर्थ से भी बाहर मन से दिया।
नया नियम का कलीसिया कैसा देता था? नया नियम का कलीसिया मिनिस्टर्स को सपोर्ट करता था, पास्टर्स को, लीडर्स को सपोर्ट करता था। अपोस्टल पॉल बहुत सारे जगहों पर घूमकर उन्होंने कलीसियाओं का निर्माण किया और वो लिखते हैं फिलिपियन के चार का अठारह में कि किस रीति से फिलिपियंस की कलीसिया ने उनका सपोर्ट किया, फाइनेंशियली उनका मदद किया उनके ट्रैवलिंग मिनिस्ट्रीज में, चर्च प्लांटेशन में। ये बहुत ही जरूरी है कि हमें कुछ ना कुछ करना है। अगर आपने देखा कहीं चर्च बन रहा है तो आप तुरंत पाँच सौ कम से कम दीजिए, सौ कम से कम दीजिए चर्च उसके निर्माण के लिए। आपका योगदान होना चाहिए। कलीसिया में जितने भी नए नियम के लोग थे वो कोई खाली बैठे हुए नहीं थे। एफिशियन चार का अट्ठाईस, एफिशियन फोर ट्वेंटी एट,
चोरी करने वाला फिर चोरी न करे, वरन भले काम करने में अपने हाथों से परिश्रम करे, इसलिए कि जिसे प्रयोजन हो उसे देने को उसके पास कुछ हो।
इसमें क्लियरली लिखा गया है कि कोई खाली बैठना नहीं चाहिए। जो चोरी कर रहा है चोरी करना बंद कर दो और अपने हाथों को काम पे लगाओ ताकि परमेश्वर के राज्य को बढ़ा सको, दूसरों से बांट कर, बांट, दूसरों से, दूसरों को तुम बांट सको। देना इसलिए क्योंकि वो प्रमाण है, एक प्रूफ है हमारे कि हम प्यार प्रेम करते हैं परमेश्वर से और परमेश्वर के लोगों से। जब second Corinthians eight fourteen to twenty four जब हम पढ़ते हैं,
परंतु बराबरी के विचार से इस समय तुम्हारी बढ़ती उनकी घटी में काम आए, ताकि उनकी बढ़ती भी तुम्हारी घटी में काम आए, कि बराबरी हो जाए।
जैसा लिखा है कि जिसने बहुत बटोरा उसका कुछ अधिक न निकला, और जिसने थोड़ा बटोरा उसका कुछ कम न निकला, और परमेश्वर का धन्यवाद हो, जिसने तुम्हारे लिए वही उत्साह तितुस के हृदय में डाल दिया है कि उसने हमारा समझाना मान लिया, वरन बहुत उत्साही होकर वह अपनी इच्छा से तुम्हारे पास गया है। और हमने उसके साथ उस भाई को भेजा है जिसका नाम सुसमाचार के विषय में सब कलीसिया में फैला हुआ है। और इतना ही नहीं, परंतु वह कलीसिया से ठहराया भी गया कि इस दान के काम के लिए हमारे साथ जाए, और हम ये सेवा इसलिए करते हैं कि प्रभु की महिमा और हमारे मन की तैयारी प्रकट हो जाए। हम इस बात में चौकस रहते हैं कि इस उदारता के काम के विषय में जिसकी सेवा हम करते हैं, कोई हम पर दोष न लगाने पाए, क्योंकि जो बातें केवल प्रभु ही के निकट नहीं, परंतु मनुष्यों के निकट भी भली हैं, हम उनकी चिंता करते हैं। और हमने उसके साथ अपने भाई को भेजा है, जिसको हमने बार बार परख के बहुत बातों में उत्साही पाया है, परंतु अब तुम पर उसको बड़ा भरोसा है, इस कारण वह और भी अधिक उत्साही है। यदि कोई तितुस के विषय में पूछे, तो वह मेरा साथी और तुम्हारे लिए मेरा सहकर्मी है, और यदि हमारे भाइयों के विषय में पूछे, तो वे कलीसियाओं के भेजे हुए और मसीह की महिमा हैं। सो अपना प्रेम और हमारा वह घमंड जो तुम्हारे विषय में है, कलीसियाओं के सामने उन्हें सिद्ध करके दिखाओ।
परमेश्वर का देने का तरीका कैसा है? God's principles of giving. God expects us to begin with a percentage. एक परसेंटेज देना आपको शुरू करना चाहिए और परमेश्वर ने बोल भी दिया कितना परसेंट देना है। कितना परसेंट देना है? दस प्रतिशत देना है। आपके कमाई में से दस प्रतिशत आप परमेश्वर को देना है। जब हम मलाकी का तीन का दस पढ़ते हैं, परमेश्वर कहता है कि मेरे भंडार में खाना हो। कौन रहता है परमेश्वर के भंडार में? कौन रहता है परमेश्वर के भंडार? परमेश्वर के लोग रहते हैं, परमेश्वर के दासगण रहते हैं। परमेश्वर चाहता है कि हम एक सिस्टमेटिक और रेगुलर गिविंग रहो, मतलब एक एक तरीका रहे कि हम एक एक ऐसा तरीका बना ले कि हम निरंतर देते रहे परमेश्वर को। एक सिस्टमेटिक गिविंग होना चाहिए। हम दूसरा इतिहास 31 का 11 और 12 वर्स, सेकंड क्रॉनिकल्स 31 11 और 12 में जब हम पढ़ते हैं, हिजकिय्याह ने भंडारों को बनाया ताकि वहाँ पर जितने भी कॉन्ट्रीब्यूशंस, टाइथ्स और डेडिकेटेड गिफ्ट है, जितने भी परमेश्वर के परमेश्वर के मंदिर में जितना भी लोग दे रहे हैं ना, वो सब वहाँ पर वो जमा कर सके। एक डेडिकेटेड गिफ्ट होना जरूरी है, एक सिस्टमैटिक गिफ्ट होना चाहिए, एक रेगुलर गिफ्ट, मतलब निरंतर एक देने का प्रोसेस होना चाहिए।
हम लोगों को। हमेशा परमेश्वर को देने का और एक तरीका है जो बाइबल में बताया गया है, वो है सबसे प्रथम फल। प्रोवर्ब्स थ्री नाइन एंड टेन, नीति वचन तीन का नौ और दस, कि परमेश्वर का आदर करो अपने प्रथम फल से, चाहे वो आपके पेड़ से उगा हुआ पहला फल हो, खेत से या आमदनी से, वो प्रथम फल परमेश्वर को देना है। एक बार मुझे तीन हजार डॉलर का जरूरत था और मेरा तीन हजार डॉलर फंसा हुआ था गवर्नमेंट में। आठ महीने हो गए, पैसे नहीं आ रहे हैं, मुझे पैसों का बहुत जरूरत है। तब मैं प्रार्थना कर रहा था तो मेरे मन में आया कि मेरे पास जो एक हजार डॉलर जो मैंने बचा के रखा है वो मैं मंदिर में दे दूं। तो मैंने अपनी पत्नी को बताया कि सुभाषिनी, परमेश्वर मुझे मेरे मन में ऐसा रखा है। मेरी पत्नी मैंने कहा जरूर कीजिए, और हमने एक हजार डॉलर दिया। एक हजार डॉलर देने का अड़तालीस घंटे के अंदर में तीन हजार डॉलर मेरे अकाउंट में आ गया। परमेश्वर वो एक तरीका है अनलॉक करने का, मतलब द्वार, आर्थिक आशीषों का द्वार खोलने का एक तरीका है। और एक चीज मैं बताना चाहता हूं, अगर आप बोओगे ही नहीं तो का फसल का कैसे अपेक्षा करोगे? आपको फसल अपेक्षा तब होगा जब आप कुछ बोओगे। तो बोना बहुत जरूरी है। मैं आप लोगों को प्रोत्साहित करूंगा कि आप दसमांश जरूर दे परमेश्वर और परखे। दसमांश के बाद और एक तीन प्रतिशत बगल में रखिएगा, और वो तीन प्रतिशत किसको देंगे? जो गरीब है उनको दीजिए। कैसा देंगे आप? पैसे मत दीजिए, एक बोरा चावल और एक पैकेट तेल दीजिएगा उस पैसे से कोई एक गरीब घर में। फिर देखिए परमेश्वर किस रीति से आपको आशीष देता है। मैं आशा करता हूं इस टीचिंग के द्वारा परमेश्वर ने आपसे बात किया। परमेश्वर की महिमा। God bless you.